Mahakal Samhita Guhyakali खंडः पूर्ववाक। Mahakal Samhita Guhyakali खंड का प्रथम भाग जिज्ञासु विद्वन मंडल के समक्ष प्रस्तुत है। ये ग्रंथ पूर्व में डा. किशोरनाथ ज्ञा द्वारा संपादित किया गया था। पुरः स्थित संस्करण की हिंदी व्याख्या एकमात्र उसी उपलब्ध संस्करण के आधार पर की गई है। महाकाल संहिता की पुष्पिका में उल्लिखित पंचशत सहस्रयां महाकाल संहितायां से ज्ञात होता है कि ये ग्रंथ पंचशत सहस्र अर्थात पाँच सौ हजार पाँच लाख श्लोकों में उपनिबद्ध था। ग्रंथ का इतना बृहदाकार होना कोई आश्चर्य की बात नहीं, क्योंकि मालिनी विजय तंत्र के सिद्ध योगेश्वरी तंत्र नवकोटि प्रविस्तरम वचन से सिद्ध योगेश्वरी तंत्र, जिसे वागकेश्वर तंत्र भी कहते हैं, का प्रणयन नव करोड़ नौ करोड़ श्लोकों से हुआ था। संप्रति इस उपलब्ध एवं मुद्रित ग्रंथ में श्लोकों की संख्या पाँच से सात हजार के बीच है। हेमबर्ग जर्मनी तथा काठमांडू नेपाल के पुस्तकालयों में इस ग्रंथ की पांडुलिपियाँ देवनागरी तथा नेवारी लिपियों में सुरक्षित है। स्विट्जरलैंड के मेरे एक विद्यार्थी ने उन पांडुलिपियों की सूची मुझे दिखलाई। इसमें मुखपत्रावलियों की संख्या 430, 453।
four four nine, four seven four, four six six और सेवन सिक्स सिक्स है। बहुत संभव बहुत संभव है उन पांडुलिपियों में वर्तमान श्लोकों की संख्या इस मुद्रित ग्रंथ के श्लोकों की संख्या से अधिक हो। अस्तु। काली आद्या शक्ति है। रक्ता श्यामा भेद से यही त्रिपुर सुंदरी, त्रिपुरा त्रिपुरा भैरवी भैरवी आदि तथा दक्षिणकाली, भद्रकाली आदि रूप धारण करती है। काली के अनेक अवान्तर रूप है। उनकी संख्या आठ, नौ, दस, बारह तक बतलाई जाती है। उसके अतिरिक्त तारा आदि नौ महाविद्याएँ भी मूलतः इसी का रूप विस्तार है। महाकाल संहिता बहुत संभव है। आद्या के महाविद्या नामक सभी दस रूपों तथा अन्य विग्रहों के वर्णन से उपनिबद्ध रही हो, क्योंकि पाँच लाख अथवा पुष्पिका में पंचाशत पाठ मानने पर पचास हज़ार श्लोक केवल आद्याशक्ति काली एवं उसके रूपांतरों तारा आदि की चर्चा नहीं करेंगे तो किसकी करेंगे। इसके अतिरिक्त गुह्यकाली और कामकला काली नामक दो खंडों में विभक्त इस ग्रंथ के दोनों खंडों के बीच के बहुत सारे पटल अनुपलब्ध है। गुह्यकाली खंड का प्रारंभ पटल संख्या वन एट वन तथा कामकला काली खंड का पटल संख्या टू फोर वन से होता है। इससे सिद्ध होता है कि ये संहिता अधिक बृहदाकार की रही होगी। इस ग्रंथ की विशालता के अंतः साक्ष्य भी है। गुह्यकाली खंड के दशम पटल में पीठ मूल प्रतिष्ठा के संदर्भ में ओ की बात कही गई है। पीठमूल प्रतिष्ठा तु पुरा ते प्रतिपादिता त्रिपुरायाः प्रसंगेन तत्रोह स्वल्प इष्यते त्रिपुरायाः प्रकरणे। इससे प्रतीत होता है कि महाकाल संहिता में त्रिपुरा खंड भी था। इसी प्रकार कामकला काली खंड में तत्राद्या दक्षिणा काली पुरैव कथिता त्वयि क्वचिच्च गुह्य कालीवत् क्वचित् दक्षिण कालीवत् भद्रकाली च कथिता समंत्र ध्यान पूजना इत्यादि वचनों से ये सुनिश्चित होता है कि महाकाल संहिता के दक्षिणकाली तथा भद्रकाली नाम के दो खंड रहे होंगे। तारा सहस्रनाम की अनेक पांडुलिपियों के अंत में इति महाकाल संहितायां पाठ मिलता है। इसी प्रकार कामकला काली खंड के आरंभ में तारा च छिन्नमस्ता च तथा त्रिपुरसुंदरी वाला च वगला चापि त्रिपुरा भैरवी तथा काली दक्षिणकाली च कुब्जिका शवरेश्वरी अघोरा राजमातंगी सिद्धि लक्ष्मी ररुंधति अश्वारूढ़ा भोगवती नित्यक्लिन्ना च कुक्कुटी कौमारी चापि वाराही चामुंडा चंडिकापि च भुवनेशी तथोच्छिष्ट चांडाली चंडघंटिका कालसंकर्षणी चापि गुह्यकाली तथा परा। एताश्चान्याश्च वै देव्यः संपन् संपन्ना एतश्चान्याश्च वै देव्यः समन्त्रः कथितास्त्वया। श्लोक महाकाल संहिता में तारा, छिन्नमस्ता आदि देवियों की उपनिबद्धता सिद्ध करते हैं। काली से संबंध कर्पूरस्तव को महाकाल संहिता से संबंध माना जाता है, किंतु उपलब्ध होने खंडों में ये मुद्रित नहीं मिलता। इससे भी ये सिद्ध होता है कि प्रस्तुत संहिता का दक्षिणकाली खंड भी रहा होगा। जिन देवियों के नाम उक्त श्लोकों में गिनाए गए हैं, उनका भी सांगोपांग वर्णन इस ग्रंथ में अवश्य रहा होगा। तभी पंचशत साहस्र साहस्र्याम वचन की संगति बैठेगी। उपर्युक्त विवेचन के आधार पर यह सिद्ध होता है कि महाकाल संहिता में दस महाविद्याओं तथा अन्य देवियों की मंत्र यंत्र उपासना की पद्धति का विस्तृत विवरण था। इस तथ्य को ध्यान में रखकर भूमिका में दस महाविद्याओं के संक्षिप्त परिचय एवं अर्चना क्रम का उल्लेख करने का प्रयास किया गया है। महाकाल संहिता शक्ति की वाममार्गी साधना उपासना का उच्चकोटिक ग्रंथ है। इस उपासना में पंचमकार, मांस, मद्य, मत्स्य, मैथुन और मुद्रा का प्रयोग किया जाता है। यद्यपि लौकिक तथा स्मार्त दृष्टि से इसकी वैधता नहीं है, तथापि यदि ये कार्य तंत्रशास्त्रोक्त विधि से देवी के लिए समर्पण भाव से किया जाता है तो इसमें दोष नहीं होता। इस विषय में तारा भक्ति सुधारणा तंत्रालोक आदि ग्रंथ प्रमाण है। इन ग्रंथों में कहा गया है कि जिस प्रकार सौत्रामणि आदि यागों में सुरापान वैध है, जिस प्रकार आश्वलायन भाष्य के अनुसार ब्रह्मचारी एवं पुंश्चली का समागम वैध है, जिस प्रकार छांदोग्योपनिषद में वामदेवी उपासना के अवसर पर परदार ग्रहण को वैध माना गया है, उसी प्रकार आगम में पंचमकार का प्रयोग वैध है। महाकाल संहिता उदारवादी शास्त्र है। ये पंचमकार के अनुकल्पों की भी चर्चा करता है। आद्रकस्य गुड़स्यापि समे भावे भवेत् सुरा। चिरन्तनं चारणालमाब्दिकं चिरन्तनं चारणालमाब्दिकं त्वर्धिकं तथा ताम्रपात्रे तथा क्षौद्रं पयोगव्यं तथात्र च। नारिकेलोदकं कांस्ये ऋतौ तालरसोऽपि च। रसालश्च रसोरङ्गे शङ्गे वा पानसो द्रवः। मधुकपुटके द्राक्षा तत्पुष्यं तद्दलेऽपि च। चिञ्चारस पद्मपत्रेष्वत्थे कारकपानकम्। उपमद्यानि चैतानि द्वादश स्युर्वरानने। इसी प्रकार मांस आदि के भी अनुकल्प है। वैदिक कर्मकांड में पंचोपचार, दशोपचार, षोडशोपचार तथा राजोपचार आदि के उपयोग की चर्चा इस ग्रंथ के उदारवादी दृष्टिकोण का प्रमाण है। ये ग्रंथ वैदिक एवं कौलिक दो अतिमार्गी के मध्य सामंजस्य की भूमिका प्रस्तुत करता है। तंत्रशास्त्र विषय एवं प्रक्रिया या यो कहिए सिद्धांत एवं व्यवहार दोनों दृष्टियों से दुरूह है। यहाँ पदे पदे स्खलन की संभावना रहती है। अतः इस ग्रंथ की व्याख्या अत्यंत सावधानी के साथ की गई है। इस क्रम में मुख्यतः चार बिंदुओं पर बल दिया गया है।
एक, व्याख्या मूल ग्रंथ की पदावली के साथ सटीक एवं संगत हो। दो, व्याख्या में ग्रंथ की मूल भावना को यथासंभव उसी रूप में उतारा जाए। इसलिए ग्रंथगत विचार को स्पष्ट करने के लिए अपनी ओर से यथासंभव कम से कम शब्दों को जोड़ा गया है। तीन, मंत्रोद्धार प्रकरण में पाठकों की, मंत्रोद्धार प्रकरण में पाठकों की सुविधा के लिए तत्त मंत्रों की उद्धार चर्चा के अंत में उनके स्वरूप का भी संयोजन किया गया है। प्रथम संस्करण में कहीं कहीं मुद्रित श्लोकों की अपूर्णता को यथामति पूर्ण करने एवं अशुद्धियों को शुद्ध करने का प्रयास किया गया है। फिर भी प्रस्तुत संस्करण पूर्णतः निर्दुष्ट है, ऐसा कहने का साहस लेखक में नहीं है। महाकाल संहिता गुह्यकाली प्रथम खंड के सभाष्य प्रकाशन में मैं सर्वप्रथम अपनी इष्ट देवता माता गायत्री एवं इस संहिता के सूत्रधार महाकाल एवं उनकी शक्ति देवी काली को साष्टांग प्रणाम करता हूँ, जिनकी कृपा से ये कार्य निर्विघ्न संपन्न हुआ। अपने दीक्षा गुरु प्रातः स्मरणीय श्री शिव चैतन्य जी वर्णिका मैं हृदय से आधमन्य आदमर्ण्य स्वीकार करता हूँ, जिनकी सतत प्रेरणा एवं परोक्षापरोक्ष परोक्षापरोक्ष आशीर्वाद के फलस्वरूप ये ग्रंथ विद्वज्जनों का विद्वज्जनों के समक्ष आ सका। पुण्यश्लोक श्री राम शर्मा आचार्य एवं उनकी पत्नी वंदनीय भगवती देवी के सूक्ष्म आशीर्वाद तथा देव संस्कृति विश्वविद्यालय के कुलाधिपति डॉक्टर प्रणव पंड्या एवं विश्वविद्यालयीय अन्य अधिकारी कर्मचारीगण की स्नेहासिक्त शुभकामना, प्रोत्साहन, निस्वार्थ समादर तथा सत्य प्रेरण के लिए हृदय से आभार प्रकट करता हूँ। इस प्रकाश्य एवं पवित्र ग्रंथ के प्रकाशन में मालवीय कंप्यूटर्स के पं रामरंजन मालवीय को उनके अहर्निश अभ्युदय के लिए आशीर्वाद देते हुए चौखंबा सुरभारती प्रकाशन के अधिष्ठाता श्री नवनीतदास गुप्ता एवं श्री नवीन गुप्ता को हार्दिक साधुवाद देता हूँ। इस आध्यात्मिक अध्यवसाय में जो कुछ न्यून, त्रुटिपूर्ण तथा विसंगत है, वो मेरी नैसर्गिक अपूर्णता के कारण है। एतदर्थ में विद्वत वृंद से क्षमा की अपेक्षा रखता हूँ। जो कुछ समीचीन, सुष्ठु और सुसंगत है, वो मेरी आराध्य देवता विश्वजननी माता गायत्री का कृपा प्रसाद है। विनयावनत राधेश्याम चतुर्वेदी। पृष्ठभूमि। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ ज़िले में फूलपुर तहसील के मुख्यालय से 20 किलोमीटर उत्तर में गाजीपुर नामक एक गाँव है। प्रायः ढाई सौ वर्ष पूर्व उस गाँव में देवनाथ चौबे नाम के एक जमींदार रहते थे। उनके एकमात्र पुत्र रघुनाथ चौबे की ससुराल फूलपुर तहसील से दो किलोमीटर दक्षिण स्थित कनेरी गाँव में थी। ससुराल में नेवासा मिलने से वे इसी गाँव में आकर रहने लगे। उनके एक लड़का हुआ जिसका नाम गुदरी चौबे था। बाद में वे गुदरी बाबा के नाम से प्रसिद्ध हो गए। गुदरी बाबा के घर से एक किलोमीटर पूरब की दिशा में एक देवी का मंदिर था, जो आज भी विद्यमान है। इस देवी को लोग बुढ़िया माई के नाम से आज भी जानते हैं। गुदरी बाबा बुढ़िया माई के अनन्य भक्त थे और उनके ऊपर माई की कृपा भी बहुत अधिक थी।
साथ ही वे साल में एक बार विंध्याचल पैदल जाकर भगवती का दर्शन भी किया करते थे। गुदरी बाबा नित्य अपने घर से दो किलोमीटर दक्षिण में स्थित भोरमऊ गाँव जाकर गुड़हल का फूल ले आते और बुढ़िया माई की पूजा कर उनको दुर्गा सप्तशती का एक पाठ सुनाया करते थे। बुढ़िया माई की बुढ़िया माई की उनके ऊपर कृपा की कुछ घटनाओं जिन्हें मैंने अपनी माँ तथा चाचा से सुनी का उल्लेख अप्रासंगिक नहीं होगा। एक माँ बतलाती थी कि उन दिनों चेचक अर्थात बड़ी माता का प्रकोप हुआ करता था। विशेष रूप से वैशाख जेठ के महीनों में लोग माता के प्रकोप को शांत कराने के लिए बाबा के वहाँ आया करते। यदि रोगी को निरोग नहीं होना होता तो बाबा के घुटनों में दर्द होने लगता और वे आए हुए व्यक्ति से कह देते कि मेरे जाने से कोई फायदा नहीं होगा। एक बार की घटना है, ये व्यक्ति आया, उसके बच्चे के ऊपर बड़ी माता का प्रकोप था। उसकी प्रार्थना पर बाबा चलने के बाबा चलने को हुए तो उनके घुटनों में दर्द होने लगा। बाबा ने उस आदमी से कहा, मुझे मत ले चलो, कोई फायदा नहीं होगा। वो जिद करने लगा। अंत में बाबा उसके साथ उसके घर गए। घर में घुसते ही उसके लड़के के ऊपर आविष्ट माता बोल पड़ी, तुम क्यों आए? मैं इसे नहीं छोड़ूँगी। इसने बड़ी भारी गलती की है। बाबा ने पूछा, आप इसे कब ले जाएँगी? माँ ने कहा, आज आधी रात को। बाबा ने कहा, मुझे कैसे पता चलेगा? माँ ने कहा, जब तुम्हारी छाती पर पानी की एक बड़ी बूंद गिरे तो समझना कि मैं इसे लेकर जा रही हूँ। जेठ का महीना था। बाबा घर के बाहर मैदान में सोए हुए थे। उनकी छाती पर पानी की बूंद गिरी। बाबा उठ बैठे। उन्होंने आसमान में कोई पालकियों को कहारों के द्वारा ले जाती हुई देखा। बीच में एक पालकी सबसे बड़ी और सर्वाधिक सुसज्जित थी। बाबा समझ गए कि उसमें माँ बैठी होगी। उन्होंने हाथ जोड़कर प्रणाम किया। बाबा बताते थे कि सबसे पीछे काली पालकी का पर्दा उठाकर एक काली औरत ने बाबा को देखा, जिसके फलस्वरूप बाबा दो दिनों तक ज्वराक्रांत रहे। दो, हमारे घर से छः से सात किलोमीटर दूर उत्तर दिशा में गहनी नाम का एक गाँव है। वहाँ धर्मशास्त्र के एक बहुत बड़े विद्वान महावीर पांडेय रहते थे। एक बार वे भी बड़ी माता से ग्रस्त हो गए। उन्होंने बाबा को बुला भेजा। बाबा वहाँ पहुँचे तो महावीर पांडेय के ऊपर आविष्ट माँ ने इन्हें दुर्गा पाठ सुनाने के लिए कहा। उसी समय काशी के भी दो पंडित वहाँ पाठ करने के लिए बुलाए गए थे। बाबा ने माता की आज्ञा अनुसार पाठ सुनाया। दोपहर को जब बाबा को भोजन दिया गया तो माँ चिल्ला उठी, मुझे सूखी रोटी और दाल खिला रही है। इसी, उसी आवेश में महावीर पांडेय घर के अंदर गए और घी का बर्तन उठाकर ले आए। बाबा की थाली में 200 ग्राम घी डाल दिया। बाबा बोले, इतना घी हम पचा पाएँगे, इतना घी हम पचा पाएँगे? माँ ने कहा, तुम खाओ, पचाऊँगी मैं। उसके बाद काशी के पंडितों को माँ ने वहाँ से वापस कर दिया और बाबा नौ दिनों तक माँ को पाठ सुनाने, माँ को पाठ सुनाते रहे। तीन, उन दिनों बाबा आर्थिक विपन्नता से ग्रस्त थे। एक दिन दादी ने कहा, आज घर में खाने के लिए कुछ नहीं है। बाबा बुढ़िया माई के मंदिर में गए और हाथ जोड़कर बोले, माँ, आज घर में खाने के लिए कुछ नहीं है। ऐसा कहकर जब वे लौटने लगे तो चौखट के पास उन्हें उठन्नी पड़ी हुई मिली। बाबा ने कहा, बस बस, इतने से मेरा दस दिन का खर्च चल जाएगा। उन दिनों एक रुपए एक रुपए का चालीस किलो राशन, चालीस किलो राशन मिला करता था। चार, एक बार बाबा तथा गाँव के शिवराज पांडेया विंध्याचल माँ का दर्शन करने के लिए गए हुए थे। रात को भोजन करने के बाद शिवराज ने पूछा, चौबे बाबा, आप कहाँ सोएँगे? बाबा ने कहा, माँ की गोद में। उन दोनों गंगा जी पक्की सीढ़ियों से सटकर बह रही थी। बाबा के कहने का तात्पर्य था गंगा जी की जलधारा के पास वाली सीढ़ी पर सोना। शिवराज ने कहा, वहाँ सोई, वहाँ सोइएगा तो रात में बड़े बड़े कछुए आपको उठा ले जाएँगे। बाबा ने कहा, चाहे जो हो, मैं तो माँ की गोद में ही सोऊँगा। रात में बाबा पानी के पास सीढ़ी पर सोए और शिवराज सबसे ऊपर पहली सीढ़ी पर। रात में तीन बजे के आसपास बाबा की नींद अचानक खुली। उन्होंने देखा कि दो औरतें आपस में बातें कर रही हैं। उनमें से एक बाबा के सिर की ओर तथा दूसरी पैर की ओर खड़ी है। एक स्त्री ने दूसरी से कहा, देखो, मेरा तो समय हो गया, मैं जा रही हूँ। सवेरा होने तक उसकी रक्षा करना और सवेरा होने तक इसकी रक्षा करना और इसकी घर पहुँचने पर इसको सोलह दिनों तक पूड़ी खीर खिलाना तथा सोलह रुपए दक्षिणा देना और वो जो इसे कछुए का डर दिखा रहा था, उसे घर पहुँचने पर एक थप्पड़ मार देना। बाबा ये सुनकर चुपचाप उठे और शिवराज के साथ गाँव आ गए। उस दिन से सोलह दिनों तक लगातार बाबा की, बाबा को कहीं न कहीं से निमंत्रण मिलता रहा और भोजन के बाद एक रुपया दक्षिणा मिलती रही। उधर शिवराज पांड्या घर आने के बाद बीमार पड़ गए। बाबा ने जाकर उनको निरोग होने के लिए माँ से प्रार्थना की। चार, पाँच। मेरी माँ बतलाती थी कि एक बार किसी को बड़ी माता निकली थी। बाबा वहाँ गए। उन्होंने पाठ सुनाया। माँ ने प्रसन्न होकर बाबा से पूछा, तुम्हें क्या चाहिए? बाबा ने कहा, रोज सवा सेर अन्न। माँ बड़े ज़ोर से हँसी और कहने लगी, धत तेरा भला हो, तुमको मांगने भी नहीं आया। तुमको मांगने भी नहीं आया। छह, मेरे पिताजी जब बालक थे, उनकी आँख में सेहुड़ का दूध पड़ गया। सेहुड़ का दूध जिसकी आँख में पड़ जाता है, उसकी आँख में भयानक रोग हो जाती है। भयानक रोग हो जाता है। यहाँ तक कि आँख की रोशनी जाने की भी डर रहता है। बाबा पिताजी के, बाबा पिताजी को लेकर बुढ़िया माई के पास गए। उनको प्रणाम कराया तथा उनके चरणोदक से पिताजी की आँख धुला दी। पिताजी को कोई रोग नहीं हुआ।
सात, मेरे घर के बगल में एक औरत रहती थी, जो पद में मेरी भाभी लगती थी। उन्होंने मुझे बताया, दिवाली का दिन था। दिन में करीब तीन बज रहे होंगे। बाबा ने हम लोगों को बुलाया और कहा कि आज हम जाएँगे। भाभी ने पूछा, बाबा कहाँ जाओगे? बाबा ने कहा, माँ के पास। भाभी तथा और लोगों ने कहा, आपको न खांसी, न बुखार, न जूड़ी, कोई बीमारी नहीं। आप ये क्या कह रहे हैं? बाबा ने कहा, तुम लोग दिवाली के दीप जलाकर मेरे पास आ जाना। दीप जलाकर सब लोग मेरे घर बाबा के पास आ गए। थोड़ी देर तक आँखें बंद रखने के बाद बाबा ने कहा, मुझे चारपाई से नीचे उतार दो। लोगों ने उन्हें नीचे उतारकर लीटा दिया। लोगों के देखते देखते बाबा ने आँखें बंद कर ली। गुदरी बाबा मेरे प्रपितामह थे। उनके पुत्र का नाम रामनाथ था, जो मेरे पितामह थे। रामनाथ चौबे की चार संतानें थी, दो पुत्र और दो पुत्रियाँ। मेरे पिता मुरलीधर चौबे ज्येष्ठ थे। मेरे चाचा रुद्र प्रसाद चौबे उनकी तृतीय संतति में गिने जाते थे। ये संस्कृत एवं आयुर्वेद के निष्णात पंडित थे। मेरी माता सकला देवी परम आस्तिक एवं शक्ति की उपासिका थी। बुढ़िया माई एवं विंध्याचल भगवती के प्रति उनके हृदय में असीम आस्था, अटूट श्रद्धा और भक्ति थी। प्रत्येक रविवार को वो एकभुक्त व्रत रखती और कार्तिक मास के और कार्तिक मास में प्रातः स्नान और तुलसी पूजा नित्य किया करती थी। देवी के गीत और भगवान के भजन उन्हें बहुत प्रिय थे। वे निरंतर उन गीतों भजनों को गाया करती। उनका अनुशासन बहुत कठोर था।
दिन ढलने का घर पर, दिन ढलते घर पर उनके सामने उपस्थित होना अनिवार्य था, अन्यथा भीतर से दरवाज़ा बंद। पुनः देर से न आने की प्रतिज्ञा करने पर ही दरवाज़ा खुलता। मैं भी माँ के बिना नहीं रह सकता था। रात में उन्हीं के पास सोता था। प्रतिदिन बिस्तर पर लेटने के बाद माँ ईश्वर से क्षमा मांगती और निम्नलिखित कवच पाठ करती। ईश्वर रक्षा करहु हमारी, हम आई है शरण तुम्हारी। तुम बिन और न रक्षक स्वामी, नाथ आपके चरण नमामि। कृपा दृष्टि हे रहु तुम नाथा, दीन जानी के करहु सनाथा। दीन भर के अपराध हमारे, क्षमा करहु करुणा निधि सारे। इसके पश्चात वे जितना हो सकता था उतने दैवियों देवों का, उतने देवियों देवों का नामोच्चारण कर जय बोलती, फिर मुझे कहानियाँ सुनाती हुई मेरे सोने पर सो जाती। मेरे पिता अत्यंत सरल हृदय एवं परम भागवत थे। प्रत्येक मास की दोनों एकादशी तिथियों में वे व्रत रखते थे। शालग्राम की पूजा तथा श्री रामचरित मानस का मास पारायण पाठ उनका नित्य कर्म था। पाठ के अंत में जो उपसंहारात्मक पद्य वे कहा करते थे, प्रसंगवश यहाँ उनका उल्लेख किया जा रहा है। श्री रामचंद्र कृपालु भजुमन हरन भवभय दारुणम। नवकंजोलोचन कंजमुख करकंज पद कंजारुणम। कंदर्प अगणित अमित छवि नवनील नीरज सुंदरम। पटपीत मानहु तड़ित रुचि शुचि नौमि जनक सुतावरम।
भजु दीनबंधु दिनेश दान वेदैत्य वंश निकंदनम। रघुनंद आनंदकंद कौशल चंद्र दशरथ नंदनम। सीर मुकुट कुंडल तिलक चारु उदार अंग विभूषणम। आजानुभुज सर चापधर संग्राम जीत खरदूषणम। इति वदति तुलसीदास शंकरशेष मुनि मनरंजनम। मम हृदय कंज निवास कुरु कामादि खल दलगंजनम। मन जाहि राचो मिलहि सो वर सहज सुंदर सावरो। करुणा निधान सुजान सील स्नेह जानत रावरो। एहि भांति गौरी असीस सुनि सिय सहित हिय हर्षित अली। तुलसी भवानी पूजी पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली। जानि गौरी अनुकूल सिय हिय हर्ष न जात कही। मंजुल मंगल मूल वाम अंग फरकन लगे। मौसम दीन न दीन हित तुम समान रघुवीर। अस विचारी रघुवंशमणि हरहु विषम भव भीर। कामिहि नारी पियाहि जिमि लोभिहि प्रिय जिमि दाम। तिमि रघुनाथ निरंतर प्रिय लागहु मोहि राम। अर्थ न धर्म न काम रुचि गति न चहो निर्वाण। जन्म जन्म रति राम पद यह वरदान न आन। अवनाथ करी करुणा विलोकहु देहु ये वर मागऊ। जेहि जोनि जन्मऊ कर्मवश तहाँ रामपद अनुरागऊ। बिनती करी मुनि नाई सीर कह कर जोरी वहोरी। चरण सरोरुहनाथ जनि कबहु तजै मति मोरी। श्रवण सुजस सुनि आयौ प्रभु भंजन भव भीर। त्राहि त्राहि आरती हरन सरन सुखद रघुवीर। एक घरी आधि घरी आधियु मैं पुनि आध। तुलसी संगत साधु की हरे कोटि अपराध। कथा विसर्जन होतु हे सुनहु वीर हनुमान। जो जन जहाँ से आई है तहाँ तहाँ करहु पयान। वाजा वाज गहावर भरद्वाज के पास देवता सब आश्रम गए शंभु गए कैलाश। पहले कह चुका हूँ कि मेरे पितृव्य संस्कृत एवं आयुर्वेद शास्त्र के प्रकांड पंडित थे। उन्हीं के निदर्शन में मैंने संस्कृत का अध्ययन किया। वे मारन, सम्मोहन, उच्चाटन आदि षटकर्म से संबद्ध अनेक घटनाओं को मुझे सुनाया करते थे। मेरे उत्साहवर्धन हेतु मुझे कालिदास का यशो अधिगन्तु सुखलिप्स्या वा मनुष्य संख्या मति वर्तिन्तु वा। निरुत्सुकानामभियोग भाजं समुत्सुके वांक मुपैति सिद्धि। श्लोक बार बार सुनाया करते और कहते कि कुल की प्रतिष्ठा को आगे बढ़ाने की कोशिश करो। सन 1949 टू 50 की बात है। उस समय मेरी अवस्था नौ दस साल की थी। मेरे घर से पूर्व दिशा में कुछ ग्वालों का घर है। एक घर में एक महिला जिसका नाम कुंता था, जेठ की दोपहरी में एक दिन नदी से स्नान कर लौट रही थी। रास्ते में उसके ऊपर देवी का आवेश हो गया। माँ को उसने बुला भेजा और प्रतिदिन माँ एवं अन्य औरतों को लेकर कभी बुढ़िया माई, कभी अन्य ग्राम देवी के यहाँ जाती। माँ घर आकर मुझे सारी बातें बताती। एक दिन मैंने माँ से कहा, मुझे भी उनके पास ले चलो। माँ ने कहा, उनके पास केवल स्त्रियाँ ही रहती हैं। पूछ लूँ, तब ले चलूँगी। माँ ने उनसे पूछा तो उन्होंने सहर्ष आदेश दे दिया कि बच्चे को ले आओ। दूसरे दिन माँ के साथ जब मैं उनके कमरे के दरवाजे पर पहुँचा तो देखा कि वे चादर तानकर मुँह ढककर सो रही है। माँ ने मुझे चुप रहने का इशारा किया। इतने में उन्होंने चादर हटा दी और कहा, आ गए बेटा। मैंने हाँ कह दिया। माँ के निर्देशानुसार मैंने उनको प्रणाम किया और उन्होंने आशीर्वाद दिया। फिर माँ ने उनसे मेरे लिए निवेदन किया, महाराज, ये हर दिन पंद्रह दिन पर, ये हर पंद्रह दिन पर बीमार हो जाता है, आशीर्वाद दीजिए। उन्होंने कहा, अब ये बीमार नहीं पड़ेगा। फिर उन्होंने मुझसे पूछा, हमारी सेवा करोगे ना? मैंने हाँ कहकर स्वीकृति दे दी। तत्पश्चात माँ के साथ मैं घर चला आया। इस दिन, उस दिन के बाद मैं कभी बीमार नहीं पड़ा। तेरह चौदह वर्ष बाद सन 1963 में साधारण ज्वराक्रांत हुआ। सन 1960 में अध्ययनार्थ काशी आगमन में, सन 1960 में अध्ययनार्थ काशी आगमन के बाद प्रति सोमवार को अन्नपूर्णा विश्वनाथ, मंगलवार को संकटा विंध्यवासिनी और शनिवार को संकट मोचन का दर्शन करने का मेरा नियम था। दुर्गा सप्तशती में कभी मध्यम चरित, कभी उत्तम चरित, दुर्गा सप्तशती में कभी मध्यम चरित, कभी उत्तर चरित पाठ करने की प्रक्रिया चलती रही। सन 1964 टू 66 में अदृश्य प्रेरणावश मेरे गुरुदेव श्री शिव चैतन्य वर्णी जी का प्रथम दर्शन हुआ। उन दिनों वे साल में एक बार बनारस आया करते और मेरे अध्यापन गुरु पंडित श्री रामानुज ओझा से मिला करते। उनके दर्शन के पश्चात जब मैं उनके चरणों में बैठा तो उन्होंने पूछा, पूजा पाठ कर, करते हो? मैं जो किया करता था बतला दिया। उन्होंने कहा, गायत्री मंत्र जपा करो। मैंने पूछा, कितना? उन्होंने कहा, कम से कम तीन माला। जप का क्रम चलता रहा। सन 1970 टू 71 में उन्हें देवरिया के एक ब्राह्मण के घर से गायत्री के विषय में प्रभुत सामग्री मिली। जब सन 1972 में वे वाराणसी आए तो मुझे वारजा मठ औरंगाबाद में जहाँ वे रुका करते थे बुलाया। मैं जब मठ में पहुँचा तो उन्होंने मुझे मातृका युत गायत्री मंत्र का स्वरूप बतलाया और पूछा, क्या उम्र है तुम्हारी? मैंने कहा, बत्तीस वर्ष। उन्होंने कहा, जो वस्तु मुझे साठ वर्ष की उम्र में मिली, मैं तुमको उसे बत्तीस वर्ष की उम्र में दे रहा हूँ। तुम भाग्यवान तुम भाग्यवान हो। उसे जपते रहना। कालांतर में गुरुदेव ने मुझे गायत्री मंत्र की दीक्षा दी और कहा, इसको जपते रहो, इससे सब हो जाएगा। फिर वे जब भी बनारस आते या मैं उनकी कर्मस्थली माहेश्वर, मध्य प्रदेश जाता, मुझे गायत्री के विषय में भिन्न भिन्न सामग्री उपलब्ध कराते। उनके द्वारा प्रदत्त उनके द्वारा प्रदत्त गायत्री के समस्त विषय गायत्री महातंत्रम में संग्रहित कर दिए गए हैं। सन 1989 से 1992 की अवधि में श्री तंत्रालोक का सांगोपांग अध्ययन एवं सानुवाद सटीक संपादन योजना के अंतर्गत तंत्रालोक पर कार्य किया गया और इस पंच खंडात्मक ग्रंथ का प्रकाशन सन 2003 में हुआ। तब से अद्यावधि तांत्रिक ग्रंथों का सव्याख्या संपादन एवं प्रकाशन का कार्य अनवरत चल रहा है। तांत्रिक ग्रंथों के अध्ययन साधना उपासना के 35 वर्ष के दीर्घकाल में मैं जिस निष्कर्ष पर पहुँचा हूँ, वो ये है कि इस क्षेत्र में महाशक्ति की कृपा के बिना कुछ भी नहीं किया जा सकता। जिस प्रकार सूर्य के दर्शन के लिए सूर्य की किरणें माध्यम बनती है, उसी प्रकार भगवती परासंवित के विग्रह स्वरूप तांत्रिक ग्रंथों का अध्ययन एवं व्याख्यान महाशक्ति की कृपा के बिना नहीं हो सकता। दूसरा जो आवश्यक तत्व है, वो है गुरु। तंत्र शास्त्र के प्रवर्तक भगवान शिव अपने सदाशिव रूप से चलकर नाना रूप नाना नाम से गुरुत्व का निर्वाह करते हुए भक्तों पर अनुग्रह करते हैं। बिना समर्थ गुरु के साधना पर साधना पथ पर अग्रसर होना अति दुष्कर है। तीसरा तत्व है श्रद्धा और विश्वास। साधक यदि इन दोनों गुणों से रहित है तो उसे साधना करने पर भी सफलता नहीं मिलेगी। श्रद्धा और विश्वास के साथ आगे बढ़ने पर पूर्व जन्म के संस्कार वश सद्गुरु स्वयं उपलब्ध हो जाते हैं। जितनी तीव्र मात्रा में श्रद्धा होगी, उतनी ही तीव्र गति से क्रिया होगी और उतनी ही शीघ्रता से सद्गुरु की प्राप्ति होगी। समर्थ गुरु के मिल जाने पर कुछ भी मिलना शेष नहीं रह जाता।